क्या कभी आप सोचते हैं कि Amazon, Blinkit, Big Basket की डिलीवरी की तरह घर भी ऐसे ही डिलीवर होने लगे फिर क्या होगा? वो घर जिसको बनने में 6 महीने, 1 साल और कभी-कभी इससे ज़्यादा लग जाते हैं, तो आपका कितना लेबर कॉस्ट, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट और समय लग जाता है। वैसे तो भारत ने बीते कुछ सालों में बहुत टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल किया है और नई नई तकनीकें आती ही चली जा रही हैं, पर अब यूएसए ने 24 घंटे में घर डिलीवरी को भी मुमकिन कर दिया है। यूएसए बेस्ड कंपनी अब ये कमाल कर रही है और एक दिन से भी कम वक्त में कस्टमर्स को ऑर्डर पर जैसा घर चाहिए वैसा बना के देने लग रही है। और ये कमाल है 3D printing का। स्वागत है आप सभी का, मैं हूं कोमल झा और आज हम बात करेंगे घर बनाने की फ्यूचर टेक्नोलॉजीज के बारे में। तो बने रहिए इस video के एंड तक और जानिए कि क्या है ये नई टेक्नोलॉजीज और तकनीकें। पहली टेक्नोलॉजी है स्पाइडर XK8। इस टेक्नोलॉजी को घर बनाने के वक्त यूज़ किया जाता है। ये एक तरह का थर्मोकॉल होता है जिसपे स्पाइडर वेब जैसा स्ट्रक्चर बनाया जाता है। मकड़े के जाले जैसे लोहे से इस थर्मोकॉल को फिक्स किया जाता है। घर बनाते वक्त इस थर्मोकॉल स्ट्रक्चर को लगाया जाता है जो ठंड में ठंडी से और गर्मी में गर्मी से बचाता है। ये टेक्नोलॉजी बहुत ही इफेक्टिव और एफिशिएंट है। इसको दीवारों पर रखकर स्पाइडर वेब के लोहे की शीट के दीवारों पे फिट किया जाता है ताकि शीट्स अपनी जगह से मूव ना करें। इंडिया में ऐसी टेक्नोलॉजीज काफ़ी फीजिबल रह पाती हैं क्योंकि इंडिया में हर वक्त एसी चलते ही रहते हैं और ग्लोबल वार्मिंग भी, तो उस समय ये थर्मोकॉल शीट्स रिलीफ देती है। अगली तकनीक है 3D printing. जैसा घर चाहिए वैसा ही मिलेगा। इस टेक्नोलॉजी के जरिए आपको मिलेगा, वो भी केवल 24 घंटे में इसकी डिलीवरी हो जाएगी। सुनने में अजीब लगता है पर यह सच है, लेकिन इस टेक्नोलॉजी से 3D home printer machine से आपको ये सुविधा प्राप्त हो जाती है। इसको रोबोट के जरिए ऑपरेट किया जाता है और इस मशीन को कंप्यूटर से कनेक्ट करना होता है और फिर इस 3D design को अपलोड करना पड़ता है और प्रिंट करने से पहले मटेरियल्स को मशीन में डालते हैं और इसको छोटे छोटे टुकड़ों से पूरा किया जाता है। इससे बड़े बड़े कंस्ट्रक्शंस का काम बहुत इजीली किया जा सकता है और प्रिंट के टाइम ही पानी और इलेक्ट्रिसिटी की वायरिंग का काम भी पूरा हो जाता है। ये कंस्ट्रक्शन के कॉस्ट को काफ़ी हद तक कम कर सकता है। अगली तकनीक है डिंसल स्ट्रक्चर वॉलिंग। इसमें एक परमानेंट फ्रेमवर्क सिस्टम है जिसे कंक्रीट से भरा जाता है और वो एक मजबूत दीवार में तब्दील हो जाता है। और इस टेक्नोलॉजी में किसी ईंट या पिलर की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस इनको घर के स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग खड़ा कर दिया जाता है और फिर इसमें मिक्स कंक्रीट भरकर जब ये सूख कर एक मजबूत स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाते हैं तब इस फ्रेमवर्क को हटा दिया जाता है। इस टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल से Building को बनाना और भी फिजिबल हो जाता है। और साथ ही बता दें कि इसको अप्रूव किया है यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ वेल्स और यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी सिडनी ने, और ये काफ़ी चलन में भी है। इस टेक्नोलॉजी से बनने वाली Building 9 मैग्नीट्यूड तक के अर्थक्वेक को भी झेल सकता है।
अगली तकनीक है फ्यूचर स्मार्ट होम्स। आने वाले वक्त में कंप्लीट स्मार्ट होम्स बनेंगे। जब फ़ोन स्मार्ट हो गए हैं, वॉशिंग मशीन स्मार्ट हो गई है, रेफ्रिजरेटर स्मार्ट हो गए हैं, तो स्मार्ट होम्स तो बनेंगे ही। इन स्मार्ट होम्स में आपकी डेली एक्टिविटीज़ के हिसाब से ये एडजस्ट हो जाएंगे और ये घरों की दीवारों में मौजूद सेंसर्स से होगा। और इसका एक एग्जाम्पल है एलेक्सा। एलेक्सा तो एक बार कहती ही सारी बातों को समझ जाती है और ठीक उसी तरह काम करेगा ये स्मार्ट होम। इन सेंसर्स को घरों की दीवारों और फ्लोरिंग में लगाया जाएगा और इसको डेवलप करने वाली team Case Western Research University के रिसर्चर्स हैं। ये लोग ऐसे सिस्टम पे काम कर रहे हैं जो आपकी हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी एक्टिविटीज़ को नोट करेगा। इसको अभी पूरी तरीके से डेवलप होने में काफ़ी टाइम है और ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक हो जाएगा, जिससे आम आदमी की ज़िंदगी काफ़ी आसान हो जाती है। अगली टेक्नोलॉजी है टाइबॉट। ये एक अमेरिकी रोबोट सिस्टम है जिसे स्पेशली कंस्ट्रक्शन के दौरान इस्तेमाल किया जाता है और इसका इस्तेमाल 2021 में फ्लोरिडा में एक ब्रिज को बनाने के लिए किया गया था, जिसमें एक घंटे में ये रोबोटिक मशीन 1100 टाइल्स लगा देती है। इस मशीन की मदद से रोबोट ने बखूबी और पूरी एक्यूरेसी के साथ अपना काम किया था। ये सारी टेक्नोलॉजीज भारत में डेवलप करने की ज़रूरत है, जिससे कि लोगों का पैसा और समय बच सके। भारत इन टेक्नोलॉजीज के जरिए खुद को डेवलपिंग से डेवलप्ड पे आसानी से पहुंचा सकेगा। आपकी इन टेक्नोलॉजीज़ के बारे में क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।